नमस्कार दोस्तों, आप crime Tak देख रहे हैं। बात करते हैं एक ऐसी खबर की, एक शख्स ने अपनी हत्या का नाटक रचा इसलिए ताकि उसको इंश्योरेंस के चार करोड़ रुपए मिल जाएं। हालांकि उसकी प्लानिंग जो थी एक तरह से फुलफिल भी हो, हो रही थी प्रवेश, लेकिन कहते हैं ना कि आप जितना भी झूठ बोलो कहीं ना कहीं आप सबूत छोड़ ही जाते हो, तो यही काम हुआ।
कहीं आप पकड़ा जाओगे।
कहानी बड़ी दिलचस्प है। एक शख्स ने कहा कि भाई एक शख्स मर गया और उसके परिवार को चार करोड़ मिलने वाले थे। इसके इससे पहले ही ये पूरी साजिश का खुलासा हो गया। पूरी कहानी आपको बताता हूँ। गुरप्रीत नाम का एक शख्स है, उसकी दोस्ती थी सुखजीत से। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, दोनों एक साथ शराब भी पीते थे। अब उसके दिमाग में खुराफात आ रही थी क्योंकि गुरप्रीत काफ़ी, उसके पास पैसों की कमी रहती थी। उसको लगा कि क्यों ना अगर कोई ऐसी इंश्योरेंस करा ली जाए, पॉलिसी करा ली जाए जिसमें कि डेथ बेनिफिट उसको चार पाँच करोड़ रुपए मिल जाए, तो इससे बढ़िया तो कोई बात ही नहीं हो सकती। और ठीक वैसे ही उसने किया प्रवेश। उसने अपने एक दोस्त जो कि बीमा कंपनी में था, राजेश, उससे संपर्क साधा और उससे कहा कि भाई मेरी ऐसी इंश्योरेंस पॉलिसी कर दे जिसमें अगर मैं मर जाऊं तो परिवार को चार करोड़ रुपए मिल जाए।
राजेश राजेश के
उसने कर दी पॉलिसी। सवाल ये उठता है कि ऐसी पॉलिसी करने के बाद भी उसका आ, उसको लगा कि भाई अब सवाल ये था कि वो कैसे मर जाए, जो आदमी जिंदा है।
बिल्कुल इंटेंशन
अब उसने पूरी अपनी नाटक रचा कि कहीं ना कहीं ये स्टैब्लिश हो जाए कि भाई मैं मर गया हूँ और फैमिली को पैसा मिल जाए और बाद में मैं आकर उस पैसे इंजॉयमेंट कर लूँ।
जिसके लिए उसने बोला जिसके लिए उसने बोला था कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट चाहिए होगी, एफआईआर कॉपी चाहिए होगी और आपकी जो आपकी जो डेथ सर्टिफिकेट है वो चाहिए होगी। तो ये बोला चलिए डेथ सर्टिफिकेट तो बहुत लोग झोल से बना भी लेते हैं, लेकिन जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट और जो एफआईआर कॉपी है वो कहाँ से लाएंगे? तो उसके लिए किसी ना किसी को तो मारना ही पड़ेगा। तो
और उसको ये भी बताना पड़ेगा कि जो मरा है वो गुरप्रीत ही मरा है,
हाँ, तो इन्होंने क्या किया Chirag जी, वही जो उनके दोस्त थे, बहुत अच्छे दोस्त, वो सुखजीत, वो दारू पीने जाते थे, शराब के ठेके पे जाते थे, तो इन्होंने उसे फ़ोन कर कर बुलाया कि आ जाओ शराब पीने।
सुखजीत।
ये घर से बोल कर निकले कि मैं शराब पीने जा रहा हूँ, इनकी बीवी को बताया। लेकिन ये हमेशा क्या करते थे Chirag जी, पता है, शराब लेकर ना घर आते थे, घर आकर पीते थे, ये बाहर नहीं पीते थे। इनकी ना चप्पल मिली सड़क पे, इनकी डेड बॉडी कहीं और मिली और इनका मोबाइल है ना ज़मीन के अंदर दबा मिला।
ठीक है,
वहाँ से ना शक की जो सुई है ना वो फड़फड़ाने लगी कि भाई ये मोबाइल कैसे दबेगा, एक्सीडेंट है, सब कुछ है, सब मान लिया, लेकिन मोबाइल कैसे दबा। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन करना शुरू कर दिया। पहले तो इसको एक्सीडेंटल करार दे दिया था इन्होंने, मतलब जो पहली रिपोर्ट आई थी उसमें एक्सीडेंटल हो गया था।
किसकी एक्सीडेंट?
हाँ, ये इंपॉर्टेंट है, ये ये गुरप्रीत की एक्सीडेंटल नहीं है, गुरप्रीत की दोस्त सुखजीत की एक्सीडेंट है, जिसे प्रिटेंड किया जा रहा है कि गुरप्रीत है, जिसके नाम पे, गुरप्रीत के नाम पे चार करोड़ के इंश्योरेंस थी। मरवाया किसने? गुरप्रीत ने ही सुजीत को। अब ट्रक के पिछले टायर से मरवा दिया। अब इन्होंने एक रिपोर्ट बनवा दी, इन्होंने उसमें एक्सीडेंटल दिखवा दिया, लेकिन इनकी वाइफ ने, इनकी वाइफ को शक था।
अब आप सोचिए,
जो मरा उसकी वाइफ को शक था, उन्होंने पुलिस में बोला कि यार वो तो घर पे आके पीते हैं। उन्होंने पहले गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखाई थी, पता चला कि ये इस, इस पुलिस थाने में तो इसकी एक्सीडेंटल डेथ की रिपोर्ट है। तो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, फिर यहाँ की पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया जिसने गुमशुदगी की रिपोर्ट ली है, उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया तो पाया कि अरे ये तो मोबाइल यहाँ दबा मिला, ये चीज़ें यहाँ मिली, वो घर पे आते थे, लास्ट लोकेशन लास्ट कॉल, कहीं ना कहीं शक की सुई जाकर सुखप्रीत के पे आ गई। और सुखप्रीत पे आने के बाद जब इन्वेस्टिगेशन किया गया, जांच की गई,
तो कहानी कुछ और ही पलट गई। आपको कहानी कुछ और डिटेल में बताता हूँ।
मतलब एक
दरअसल गुरप्रीत ने जब साजिश रची, उसने सोचा कि क्यों ना आ, वो खुद की मौत डिक्लेयर कर दे, किसी और को मार दे और ये मैसेज समाज में चला जाए कि गुरप्रीत मर गया है।
हाँ मर गया,
उसने अपने दोस्त सुखजीत की हत्या कर दी दरअसल और उसको एक्सीडेंट का रूप दे दिया। अब जब उसकी डेड बॉडी मिली, बहुत क्रश्ड वे में मिली, तो गुरप्रीत की वाइफ मौके पर पहुंची, क्योंकि ये प्रिटेंड किया गया कि गुरप्रीत की मौत हो गई। गुरप्रीत की वाइफ पहुंची, उसको पता था कि वो सुखजीत की बॉडी है, लेकिन गुरप्रीत की वाइफ ने कहा नहीं है तो मेरे पति की बॉडी है। पुलिस ने इनिशियली उसकी बात को माना और जांच शुरू की। सुखजीत का भी कुछ अता पता नहीं था क्योंकि सुखजीत भी गायब था साथ के साथ। अब उसके परिवार वाले उसको तलाश रहे थे। पुलिस का भी माथा ठनक रहा था कि ये क्या चक्कर है। मोबाइल लोकेशन निकाली गई आरोपियों की, गुरप्रीत की भी निकाली गई, दूसरे आरोपियों की निकाली गई। तो पता चला कि जहां से जो घटनास्थल था उसके आसपास ही सबकी लोकेशन आ रही थी। तो पुलिस को शक और बढ़ गया कि भाई अगर कोई शख्स गायब है तो ये सारे एक साथ कैसे, एक साथ कैसे लोकेशन आ रही है, इसका मतलब सुखजीत भी इनके साथ था कहीं ना कहीं।
बिल्कुल
तो पूछताछ हुई, बहुत डिटेल में इन्वेस्टिगेशन हुई और लोगों ने बता दिया कि दरअसल गुरप्रीत तो जिंदा है, जो नाटक वो कर रहा था और जो मरा है वो कोई और है। पुलिस ने सबसे पहले गुरप्रीत को पकड़ा।
पकड़ा,
गुरप्रीत ने सारा खेल बता दिया। उसने कहा हाँ जी, सुखजीत की हत्या हुई है, मैंने ही उसकी हत्या की थी, उसको एक्सीडेंट का रूप दिया और उसके चेहरे को इस तरह से कुचला जिससे कि मेरी वाइफ आई और उसने आइडेंटिफाई की। सुखजीत के परिवार बेहद परेशान क्योंकि उनको तो कुछ अता पता ही नहीं लग रहा था।
पता ही नहीं, वो तो वो तो गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखा रखे थे, मतलब उनकी वाइफ को पता नहीं था, वो गुमशुदगी की रिपोर्ट ही लिखते हैं ना Chirag जी, अगर आपका कोई मिल नहीं रहा। लेकिन जब पता चला कि एक कोई फलाना फलाना जगह ऐसी बॉडी मिली है, इन्वेस्टिगेशन, इनकी बीबी को शक इसलिए हुआ इनके दोस्तों पे, मैं बताता हूँ, क्योंकि पुलिस भी गुमशुदगी रिपोर्ट में ज़्यादा सीरियस नहीं होती, लेकिन इनकी वाइफ ने बोला वो दारू पीने गए थे, ये ये दोस्त थे, इनके इनके साथ ही उठते बैठते थे, वो हमेशा घर आकर पीते थे, उनसे मिलते थे, तो मुझे कहीं ना कहीं इसमें कुछ गड़बड़ लग रहा है।
हम्म, हम्म,
जैसे ही उन्होंने मेंशन किया पुलिस स्टेशन में कि गड़बड़ लग रहा है, यहाँ की पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट किया।
हम्म,
जब यहाँ की पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट किया, फिर वही मोबाइल सर्विलांस जो सबसे पहले पुलिस करती, पाया गया कि ये दोस्त थे, इसके आसपास थे, थे। फिर उस दिन क्या हुआ, उस दिन वो आसपास पुलिस स्टेशन में कितने इंसिडेंट आए, हत्या मर्डर ये सब के, वो निकाला गया, तो एक लिस्ट निकली। पता चला उस लिस्ट में जिस जिससे हम पूछताछ कर रहे हैं वो वहाँ मर, वहाँ मरा पड़ा है।
हम्म,
मतलब ये बड़ी शॉकिंग थी ना कि मैं आपसे पूछताछ कर रहा हूँ और आप पता चला कि उस पुलिस स्टेशन में आप मरे हुए वो।
हम्म, हम्म।
हाँ, तो फिर यहाँ से इसके पर स्ट्रिक्ट पुलिस ने एक्शन लिया, चल बता सच सच क्या क्या हुआ था। तो फिर इसने पूरी स्टोरी बताई, कहानी ये थी, बीबी तक भी मिली थी, मतलब आरोपी, मतलब आप सोचिए इतने साल की दोस्ती, दस पंद्रह साल की दोस्ती थी, बहुत पुराने दोस्त थे ये।
आप देखिए दोस्ती का क्या उस शख्स ने यानी गुरप्रीत ने आ, कितना गलत फ़ायदा उठाया।
कितना
उसने अपने एक दोस्त की हत्या कर दी, एक्सीडेंट का रूप दिया और ये कहा कि मैं खुद मर गया हूँ इंश्योरेंस क्लेम लेने के लिए।
हम्म
और बाद में जब सच सामने आया तो पता चला कि दरअसल गुरप्रीत मरा नहीं था, वो तो जिंदा था और जो मरा था वो सुखजीत था।
बिल्कुल
और सुखजीत का परिवार भी परेशान हो रहा था। इस हिसाब से जब ये पूरी जांच हुई टेक्निकल सर्विलांस, ह्यूमन इंटेलिजेंस से, इसके अलावा डीएनए इसमें प्रोफाइलिंग भी होगी आने वाले वक्त में कहने वाला है, तो ये पूरा मामला खुल गया।
बिल्कुल
तो यानी कहने का मतलब ये है कि आरोपी जितना भी चालाक क्यों ना हो, वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा सबूत छोड़ जाता है जिससे कि वो फंस जाए।
सबूत छोड़ ही देता है।
और इस केस में भी ठीक ऐसा ही हुआ। फतेहगढ़ साहिब का ये पूरा मामला है पंजाब का, जहां पर एक शख्स ने इस तरह से चार करोड़ के इंश्योरेंस लेने के लिए अपनी ही हत्या करवा दी और पता चला जी उसकी तो हत्या ही नहीं हुई थी, वो तो जिंदा था। मार दिया अपने दोस्त को और पूरी कहानी रची और पुलिस को बेवकूफ़ बनाने की प्लानिंग की। लेकिन इस पूरे मामले का पटाक्षेप हो गया।
Chirag जी और एक चीज़ थी, ये सबसे लास्ट नंबर पे रखा था इन्होंने अपने दोस्त को, और दो लोगों को रखा था। एक को इसलिए नहीं मार सकते थे कि उसके बॉडी पे टैटू था, दूसरे के शरीर पे निशान थे।
मतलब कद और काठी बिल्कुल वैसी थी उसकी, लोगों को शक ना हो, बिल्कुल ऐसा लगे कि अच्छा जी सुखजीत ही मर गया है, ये तमाम चीज़ें।
हाँ वैसी शक ना हो, बिल्कुल। हाँ तो इसलिए इसलिए और ये अपने दोस्त से बहुत प्यार।
लेकिन ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, आप सोचिए एक शख्स जब उसकी बीवी आके आइडेंटिफाई कर रही है, एक एक्सीडेंट की कॉल जा रही है पुलिस के पास, पुलिस मौके पर पहुंचती है, देखती है डेड बॉडी क्रश्ड वे में है, अचानक उसकी बीवी ये कंप्लेंट लेकर जाती है मेरा पति नहीं मिल रहा, और जब उसके पुलिस कहती है अच्छा आपका पति नहीं मिल रहा, आपके पति का ए, एक बंदे की डेड बॉडी मिली है, आप चेक करो, और उसकी पति आके आइडेंटिफाई कर रही है अरे ये तो मेरा पति है।
हम्म। अब अब देखिए
दरअसल उसकी पत्नी भी मिली हुई थी इसमें, इसमें इंश्योरेंस वाला भी मिल,
हाँ, सब पांच लोग थे, इंश्योरेंस वाला भी मिला था, फिर दो लोग थे जो इसको इंप्लीमेंट करने में इनकी हेल्प कर रहे थे, जिन्हें बीस बीस लाख रुपए मिलने वाले थे।
वो भी मिली। और आप सोचिए सुखजीत का परिवार एक तरफ अलग तरीके से परेशान था, क्योंकि ना तो सुखजीत का कुछ अता पता चल रहा था, सिर्फ इतना पता था ये दोनों दोस्त थे। पुलिस ने लोकेशन चेक की दोनों की, ये भी चेक किया कि भाई ये जो बोल रहे हैं कितना सत्यता है उसमें, क्योंकि शुरुआत में ये कहानी भी आई कि सुखजीत ने हो सकता है खुदकुशी कर ली हो, ये तमाम ऐसी चीज़ें सामने आई।
बिल्कुल।
लेकिन जब पुलिस ने डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन करी तो पूरा मामला खुल गया।
ऐसी बहुत सारी।
ये वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा।
धन्यवाद।